बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ASSALAMUALAIKUM। आज हम बनाने वाले हैं kanda poha। Kanda poha का जो origin है महाराष्ट्र से है और महाराष्ट्र के साथ ये पूरे इंडिया में फेमस है। इसका नाम kanda poha इसलिए रखा गया है क्योंकि इसमें आलू और प्याज दोनों डाला जाता है और महाराष्ट्र में आलू और प्याज को कांदा कहा जाता है, इसलिए इसका नाम जो है kanda poha है। और ये रेसिपी इतनी पॉपुलर है, अगर आप सुबह नाश्ते के वक्त अपने घर से बाहर निकलोगे तो गली मोहल्ले में, ठेले में, रेस्टोरेंट में kanda poha से आपकी मुलाकात ज़रूर होगी। मेरी मम्मी kanda poha बहुत अच्छा बनाते हैं। आप एक बार हमारी स्टाइल से kanda poha बनाकर ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर हमारे पास है हाफ के जी poha, मोटा पतला अपनी पसंद का जैसा भी poha हम ले सकते हैं। और ये है kanda poha के ingredients, जिसमें हमारे पास है स्वादानुसार नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज, एक मीडियम साइज़ के कटे हुए आलू, फ्रोज़न मटर, आप फ्रेश मटर का इस्तेमाल कर सकते हो। गार्निशिंग के लिए धनिया लिए हैं, फ्राई करने के लिए राई, ज़ीरा, हरी मिर्चें और करी पत्ता लिए हैं। तो सबसे पहले हमने गैस ऑन कर दिए हैं और उस पर कढ़ाई रख देंगे। उसमें हम डालेंगे two to three tablespoon oil और ये है कुछ मूंगफली के दाने, एक कटोरी मूंगफली का दाना है। इसको हम फ्राई कर लेते हैं, अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम इस मूंगफली दाने को अलग कर लेंगे। तो आप देख सकते हो ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इसको हम अलग कर देते हैं। अभी हम इसमें डाल देंगे राई और ज़ीरा। हाफ टी स्पून ज़ीरा है, हाफ टी स्पून राई है। जब ये अच्छे से फ्राई होने लगे तब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्चें और करी पत्ता। इसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। अभी हम इसमें डाल देंगे बड़े साइज़ का कटा हुआ प्याज। इसको भी हम अच्छे से मिक्स करके फ्राई कर लेते हैं। हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक के हम इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे आलू। तो ये इतने जो है ये फ्राई हो चुके हैं। अब इसी स्टेज पे हमें आलू ऐड कर देना है। आलू हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि आलू जो है जल्दी सॉफ्ट हो जाए, इन्हें सॉफ्ट होने में टाइम लगता है। तो आलू और प्याज जो है दोनों ही अच्छे से साथ में फ्राई हो जाएंगे। दूसरी तरफ हम क्या करेंगे, ये जो poha है ना, इसको हम चुन के साफ़ कर लेंगे और इसे वॉश करके हम छन्नी में रख देंगे। Poha छानने वाली छन्नी आती है, उसी में हमने इसको वॉश करके साफ़ करके रख लिए हैं। तो अभी हम इसको छोड़ देते हैं इसके पानी सूखने तक के। आलू जो है 80% तक के सॉफ्ट हो चुका है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। हम थोड़ा सा इसको चम्मच से कट करके देख सकते हैं और आप देख सकते हो 80% तक के आलू जो है सॉफ्ट हो गए हैं, मतलब ये पक गए हैं। तो इस स्टेज पे हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे ये हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर, साथ में हम डाल देंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक।
सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे फ्रोज़न मटर। फ्रेंड्स, हमारे पास अभी फ्रेश वाले मटर अवेलेबल नहीं थे तो हम यहाँ पर मटर को फ्रीज़ करके स्टोर करके रखते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल करे हैं। अगर आपके पास फ्रेश वाले मटर अवेलेबल हैं तो आप फ्रेश वाले मटर का ही यूज़ करिएगा। और आप देख सकते हो आलू, प्याज, मटर सब जो है बहुत ही अच्छी तरीके से गल गए हैं। और फ्रेंड्स ध्यान रखिए, ये सारा काम हमें फुल फ्लेम पर ही करना है, लो फ्लेम बिल्कुल नहीं करेंगे। सारा काम हमने अभी तक के हाई फ्लेम पर ही, फुल फ्लेम पर ही करे हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पोहे कितने फरेरे हो गए हैं। हमने इसको छन्नी में रखे थे तो इसका सारा पानी जो है अलग हो गया है। अभी हम इसको डाल देंगे इस कढ़ाई में और सारे ingredients को अच्छी तरीके से जल्दी जल्दी मिक्स कर लेंगे। तो आप देखोगे कि थोड़ी देर में पोहे का जो कलर है इस तरीके का हो जाएगा। अगर आप इसको अच्छे से मिक्स करोगे तो बहुत ही अच्छा इस पर कलर आएगा। तो अभी हम इसमें डाल देंगे फ्रेश वाली वॉश करके हरी धनिया और ये जो फ्राई करके हमने मूंगफली रखे थे, कुछ मूंगफली के दाने डाल देंगे। बाकी को हमने डेकोरेशन के लिए, गार्निशिंग के लिए बचा के रखे हैं। सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसे हमें ढक के रख देना है। पाँच से सात मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर ढक के रख देंगे। अभी तक ये हाई फ्लेम पर था तो पाँच से सात मिनट के लिए हमने इसको लो फ्लेम पर ढक के रख दिए थे और ढक्कन हटा के हम चेक करते हैं तो टेस्टी टेस्टी बढ़िया सा शानदार सा kanda poha जो है बनकर तैयार हो गया है। और अभी हम इसको सर्व करते हैं। बहुत ही अच्छा फरेरा और बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार ये kanda poha बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही ज़्यादा ये स्वादिष्ट बना है। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं और देखते हैं इसको गार्निश किस तरीके से किया जाता है। फ्रेंड्स, बहुत से लोग kanda poha में हल्की सी मिठास पसंद करते हैं, मतलब पोहे में हल्का सा मीठा टेस्ट पसंद करते हैं, लेकिन हमने इसे मीठा नहीं बनाया है। अगर आप इसको मीठा बनाना चाहते हो तो पोहे डालते वक्त हाफ टी स्पून शक्कर डाल सकते हो, या फिर जब हम पोहे को सर्व करते हैं तब हम उसमें ऊपर हल्की सी शक्कर जो है स्प्रिंकल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे kanda poha को प्लेट में निकाल लिए हैं। अभी हम इसको ऊपर से गार्निश करेंगे। तो सबसे पहले हम ऊपर से हल्की सी प्याज डाल देते हैं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। साथ में हम डाल देंगे ये मूंगफली के दाने जो हमने पहले से ही बचा कर रख लिए थे, और ऊपर से डाल देंगे हम इसके ऊपर भुजिया सेव। आप आलू भुजिया का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन भुजिया सेव और पोहे का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। एट लास्ट हम इसमें डाल देंगे ऊपर से हरी धनिया चॉप करके, और साथ में हम रख देंगे ये नींबू। और यहाँ पर हमारे पास तैयार है बढ़िया सा टेस्टी सा kanda poha. बहुत ही अच्छा हेल्दी ये नाश्ता है। हम कहीं का भी खा लें, बाहर का खा लें, लेकिन घर का जो टेस्ट होता है वो घर का टेस्ट होता है और बहुत ही अच्छा ये नाश्ता होता है। इसे खाने से बहुत देर तक की भूख भी नहीं लगती है।
बहुत ही ज़्यादा शानदार और खुशबूदार ये नाश्ता जो है बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर हमारी वीडियो ख़त्म होती है।
आपको हमारे स्टाइल का kanda poha कैसे लगा, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और आप लोग kanda poha कैसे बनाते हो, ये भी बात मुझसे आप लोग शेयर करिएगा। तो मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़ और आप हम लोग को super thanks देकर सपोर्ट करिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड शेयर कर दीजिए। Bye bye.